Hello friend, welcome to free cooking YouTube channel. Friend, 50 plus free cooking courses देखने के लिए आपको हमारे FREE COOKING YouTube चैनल पर जाना होगा। फ्रेंड्स, ये हमारे चैनल का होम पेज है। होम पेज से आपको प्लेलिस्ट पर जाना है। प्लेलिस्ट पर आपको सभी कोर्सेज और कोर्सेज की सभी रेसिपियाँ देखने को मिल जाएंगी। जो सा कोर्स आपको देखना है उस कोर्स को सिलेक्ट करना है। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारे नेचुरल आइसक्रीम का कोर्स है, मैं इसको सिलेक्ट कर रही हूँ। इस कोर्स के अंदर आपको 40 प्लस फ्लेवर वाली आइसक्रीम की रेसिपियाँ देखने को मिल जाएंगी। इस तरीके से आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर सभी कोर्सेज और कोर्सेज की सभी रेसिपियाँ आसान तरीके से देख सकते हैं। ओके फ्रेंड, अब हम 50 प्लस FREE COOKING courses में पास्ता के कोर्स की तरफ आगे चलते हैं। इस कोर्स की recipe number 1 WHITE SAUCE PASTA की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने आए हैं। WHITE SAUCE PASTA की रेसिपी को शुरू से आखिरी तक जरूर देखिएगा। रेसिपी के पसंद आने पर रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। ये इस वीडियो में आगे देखते हैं tasty tasty WHITE SAUCE PASTA कैसे बनाया जाता है। WHITE SAUCE PASTA बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पास्ता लिया है। पास्ता आप कोई से भी डिज़ाइन का ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने पैनी पास्ता लिया है। फ्रेंड, हर कंपनी का पास्ता मोटा पतला होता है। यहाँ पर मैंने डल मोंटे का पैनी पास्ता लिया है। पास्ता आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं। पास्ते को कुक करने के लिए पीछे मेंशन होता है कि आपको पास्ता कितना कुक करना है। यहाँ पर मेरा पास्ता 9 से 11 मिनट लिखा है कि 9 से 11 मिनट आपको पास्ता कुक करना है। आपको भी कोई सा भी पास्ता बनाने के लिए पैकेट के पीछे जो टाइम दिया गया है उसी टाइम के अकॉर्डिंग पास्ता कुक करना है, क्योंकि हर ब्रांड का पास्ता मोटा या पतला होता है। पास्ता को सही तरीके से कुक करने के लिए आपके अपने पास्ते के पैकेट पर जो कुकिंग टाइम दिया गया है उस टाइम के अकॉर्डिंग आपको अपने पास्ता को कुक करना है। WHITE SAUCE PASTA बनाने के लिए यहाँ पर हमने 2 कप पैनी पास्ता लिया है। ग्राम के हिसाब से आपको अपना पास्ता 180 से 200 ग्राम तक लेना है। WHITE SAUCE PASTA बनाने के लिए मैं अपने इस पैनी पास्ता को कुक करूंगी। हमारी बताई गई रेसिपी से WHITE SAUCE PASTA 4 से 5 लोगों के लिए बनकर तैयार होता है। पास्ता को कुक करने के लिए यहाँ पर मैंने आधा भिगोना पानी लिया है। पास्ता को कुक करने के लिए बर्तन में पानी करीब करीब सवा से डेढ़ लीटर होना चाहिए। पास्ता में नमकीन फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। ड्राई पास्ता को चिकनापन देने के लिए मैं ले रही हूँ वेजिटेबल ऑयल। पानी में नमक और ऑयल डालने के बाद अब मैं इसमें एक उबाल आने दूंगी। ये देखिए फ्रेंड, पानी में उबाल आ गया। अब मैं इसमें अपना पैनी पास्ता डाल रही हूँ। फ्रेंड, पास्ता को भिगोने में डालने के बाद आपको टाइम लगाना है। टाइम के अकॉर्डिंग ही आपको अपने पास्ता को कुक करना है। मेरे अपने पास्ता के पैकेट पर 9 से 11 मिनट का टाइम दिया है। मैंने अपने मोबाइल पर 9 मिनट का टाइम सेट कर दिया है। पास्ता को पूरा कुक नहीं करना है, सिर्फ 80% तक ही अपने पास्ता को कुक करना है। पास्ता को कुक करते समय गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। आपको अपने पास्ता को थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहना है, जिससे पास्ता नीचे चिपके नहीं। फ्रेंड, मुझे अपने पास्ता को पकाते हुए पूरे 9 मिनट हो गए। अब मैं 9 मिनट के बाद अपने पास्ता को चेक करती हूँ कि पास्ता कुक हुआ है या नहीं।
ये देखिए फ्रेंड, हमारा पास्ता आसानी से कट हो रहा है। इसका मतलब हमारा पास्ता नौ मिनट में अच्छी तरीके से कुक हो गया है। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। फ्रेंड, पास्ता और ज़्यादा कुक ना हो इसलिए मैं अपने इस पास्ते को छलनी में डालूंगी, जिससे पानी और पास्ता अलग अलग हो जाए। अब मैं अपने पास्ता को छलनी में डाल रही हूँ, जिससे इसका पानी अलग हो जाए। पास्ता बहुत ज़्यादा कुक ना हो इसलिए मैं इसके ऊपर सादा पानी डाल रही हूँ। पास्ता में पानी डालने के बाद मैं इसे एक मिनट के लिए ऐसे ही रखे रखूँगी, जिससे पास्ते में जो पानी है वो पूरी तरीके से निकल जाए। एक मिनट के बाद पास्ता आपस में चिपके नहीं, इसलिए मैं इसमें वेजिटेबल ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल को पास्ते में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। ऑयल मिक्स करने के बाद अब मैं अपने इस पास्ता को बाउल में कर रही हूँ। फ्रेंड, पास्ता को कुक करने के बाद अब मैं वाइट सॉस बनाने जा रही हूँ। वाइट सॉस बनाने के लिए यहाँ पर मैंने भारी तली का पैन लिया है। फ्रेंड, वाइट सॉस बनाने के लिए मैं ले रही हूँ two tablespoon Amul butter. अगर आप पास्ता में वाइट ग्रेवी ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप अमूल बटर की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद मैं ले रही हूँ मैदा। जितना हमने बटर लिया उतनी ही मैदा लेनी है। पैन में बटर और मैदा डालने के बाद मैं गैस को ऑन कर रही हूँ। गैस ऑन करने के बाद मैदा को बटर के साथ लाइट रोस्ट करना है। हमें मैदा का कलर चेंज नहीं करना है। मैदा में जो कच्चापन होता है उसको दूर करना है, इसलिए मैदा को बटर में लाइट रोस्ट करना है। मैदा को रोस्ट करते समय आपको अपनी गैस की फ्लेम लो रखनी है। फ्रेंड, अगर आप ऑनियन फ्लेवर में वाइट सॉस बनाना चाहते हैं तो आपको वन फोर्थ कप बारीक कटी हुई प्याज को बटर में रोस्ट करना है, उसके बाद मैदा डालनी है। अगर आप गार्लिक फ्लेवर में वाइट सॉस बनाना चाहते हैं तो आपको वन टेबल स्पून बारीक कटी हुई गार्लिक मैदा के साथ डालनी है और लाइट रोस्ट करना है। इस तरीके से आप ऑनियन या गार्लिक फ्लेवर में वाइट सॉस बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, एक से दो मिनट मैदा को रोस्ट करने से मैदा के चारों तरफ हल्के हल्के बबल्स आने शुरू हो गए हैं। मैं इसको कुछ सेकंड के लिए और रोस्ट करूंगी, जिससे मैदा के ऊपर पूरी तरीके से बबल्स आ जाएं। ये देखिए, कुछ सेकंड और रोस्ट करने से मैदा के ऊपर बबल्स आ गए हैं। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। अब मैं इस पैन में दूध डालूंगी। दूध डालने के लिए स्पैचुला को पैन में से निकाल देना है। हमें दूध को मिक्स करने के लिए आपको हैंड विस्क लेना है। हैंड विस्क कंपलसरी है। अब मैं इसमें दूध डालूंगी। दूध थोड़ा थोड़ा करके डालना है और मिक्स करना है, जिससे हमारी वाइट सॉस में लम्स ना बने। फ्रेंड, यहाँ पर हमने वाइट सॉस बनाने के लिए दो कप दूध लिया है। पहले मैंने थोड़ा दूध डाला है, इसको मिक्स करूँगी। पूरी तरीके से मिक्स करने के बाद मैं इसमें बचा हुआ दूध फिर डालूंगी। ऐसा करने से हमारी वाइट सॉस में लम्स नहीं बनने के, हमारी वाइट सॉस स्मूथ बनकर तैयार होएगी। अब मैं इस बचे हुए दूध को पैन में डालकर इसे मिक्स करूंगी और गैस को ऑन करूंगी। आपको अपने पास्ता में ग्रेवी ज़्यादा रखने के लिए बटर, मैदा और दूध की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। गैस को ऑन करने के बाद वाइट सॉस को लगातार चलाते हुए एक उबाल आने देना है। वाइट सॉस को पकाते समय आपको अपनी गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखनी है। ये देखिए फ्रेंड, कुछ समय बाद हमारी सॉस में एक बॉईल आ गया है। अब मैं गैस की फ्लेम को लो कर रही हूँ। अब मैं अपनी वाइट सॉस में सफ़ेद मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। आप सफ़ेद मिर्च के पाउडर को स्किप करके काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। सॉस में नमकीन फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ नमक।
नमक और सफ़ेद मिर्च के पाउडर को विस्क की सहायता से अच्छे तरीके से मिक्स करना है। दोनों इंग्रेडिएंट को मिक्स करने के बाद मैं गैस को बंद कर रही हूँ। फ्रेंड, वाइट सॉस में स्टार्टिंग में एक बॉयल आने के बाद लो फ्लेम पर वाइट सॉस को सिर्फ आधा मिनट के लिए ही पकाना है। ये देखिए फ्रेंड, आपको अपने वाइट सॉस की कंसिस्टेंसी एकदम लूज रखनी है, क्योंकि वाइट सॉस रखने के बाद भी थिक होता है। फ्रेंड, हमारी बताई गई रेसिपी से यहाँ पर आपकी डेढ़ कप वाइट सॉस बनकर तैयार होती है। फ्रेंड, अब मैं पास्ता बनाने के लिए सब्जियों को रोस्ट करूँगी। सब्जियों को रोस्ट करने के बाद मैं अपनी वाइट सॉस को गर्म करके पास्ता में डालूँगी। पास्ता में यूज होने वाली सब्जियों को रोस्ट करने के लिए मैं ले रही हूँ वेजिटेबल ऑयल। ऑयल की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऑयल के गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ लहसुन। गार्लिक को हल्का सा सोते करना है, बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। अगर आप पास्ता में गार्लिक का फ्लेवर पसंद नहीं करते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। गार्लिक को सोते करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ छोटे छोटे पीस में कटी हुई प्याज। प्याज को भी आधा मिनट के लिए सोते करना है, बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। मैं स्लाइस में कटी हुई सब्जियां ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने लाल, पीली, हरी शिमला मिर्च ली है। आप इन तीनों में से एक कलर में भी शिमला मिर्च ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ मशरूम के पीसेज लिए हैं। कुल मिलाकर यहाँ पर मैंने एक कप से थोड़ी सी कम सब्जियाँ ली हैं। मैं अपनी इन सब्जियों को प्याज के साथ मिक्स करूँगी। सब्जियाँ आप कोई सी भी ले सकते हैं जो आपके टेस्ट में हो। WHITE SAUCE PASTA बनाने के लिए आप यहाँ पर ब्रोकली भी ले सकते हैं। अगर आपको मशरूम का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप मशरूम को स्किप कर सकते हैं। सब्जियों को प्याज में मिक्स करने के बाद अब मैं ले रही हूँ उबले हुए स्वीट कॉर्न। फ्रेंड, आपको दिखाने के लिए यहाँ पर मैंने स्वीट कॉर्न अलग से लिए हैं। स्वीट कॉर्न सहित आपको एक कप सब्जी लेनी है पास्ता बनाने के लिए। यहाँ पर आप पतले पतले स्लाइस में कटी हुई ऑरेंज गाजर भी ले सकते हैं। WHITE SAUCE PASTA बनाने के लिए सब्जियां आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई सी भी ले सकते हैं। अब इन सभी सब्जियों को लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए हल्का सा रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना। सब्जियों को रोस्ट करते समय हमें सब्जियों को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना, सब्जियों में कच्चापन रखना है। सब्जियों को रोस्ट करते हुए एक मिनट हो गया है। अब मैं चिली फ्लेक्स ले रही हूँ। चिली फ्लेक्स की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। चिली फ्लेक्स को सब्जियों के साथ मिक्स करना है। अब मैं ले रही हूँ बॉइल्ड पैनी पास्ता। फ्रेंड, यहाँ पर मैंने अपनी वाइट सॉस को लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया है। जितना मेरा पास्ता अच्छी तरीके से गर्म होगा इतना मेरी वाइट सॉस भी गर्म हो जाएगी। WHITE SAUCE PASTA बनाने के लिए आपको अपने पास्ता को अच्छी तरीके से गर्म करना है, उसके बाद इसमें वाइट सॉस डालनी है। पास्ता को गर्म करते समय आपको अपनी गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखनी है। फ्रेंड, हमारा पास्ता आधा से एक मिनट में पूरी तरीके से गर्म हो गया है। अब मैं अपनी वाइट सॉस को चेक करती हूँ कि हमारी वाइट सॉस गर्म हुई है या नहीं। फ्रेंड, गैस की दूसरी साइड पर वाइट सॉस भी गर्म हो गई है। अब मैं गर्म वाइट सॉस को पास्ता में डाल रही हूँ। आपको बस इस बात का ध्यान रखना, पास्ता बनाते समय आपका पास्ता भी और वाइट सॉस दोनों ही गर्म होने चाहिए। वाइट सॉस को पास्ता में अच्छे तरीके से मिक्स करना है, गैस की फ्लेम लो रखनी है। पास्ता में फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ मिक्स हर्ब। अब मैं ले रही हूँ ओरिगेनो। पास्ता में नमकीन फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ नमक। नमक की क्वांटिटी कम लेनी है क्योंकि हमने पास्ता को उबालने में और वाइट सॉस बनाने में नमक ऐड किया था।
इन सभी स्पाइस को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है पास्ता के साथ। मसालों को मिक्स करने के बाद मैं ले रही हूँ प्रोसेस अमूल चीज़। ये देखिए फ्रेंड, प्रोसेस अमूल चीज़ के क्यूब आते हैं। यहाँ पर मैंने एक क्यूब को ग्रेट कर लिया था। यहाँ पर आप प्रोसेस चीज़ की क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं या फिर प्रोसेस चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। प्रोसेस चीज़ से पास्ता में बहुत अच्छा फ्लेवर बनकर आता है। प्रोसेस चीज़ को पास्ता में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। फ्रेंड, आप यहाँ पर प्रोसेस चीज़ की जगह अमूल क्रीम या फिर घर की मलाई भी यूज कर सकते हैं। अगर आप क्रीम या घर की मलाई यूज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर दो बड़े चम्मच अमूल क्रीम या घर की मलाई लेनी है। प्रोसेस चीज़ के मिक्स हो जाने के बाद अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। पास्ता की प्लेटिंग करने से पहले आपको अपने पास्ता को टेस्ट करना है कि इसमें सभी इंग्रेडिएंट का फ्लेवर कैसा है। आपको अपने पास्ता में जो इंग्रेडिएंट कम लग रहा है आप उसे इसमें मिक्स कर सकते हैं। फ्रेंड, अगर आपको अपने पास्ता में ग्रेवी ज़्यादा रखनी है तो आपको अपनी वाइट सॉस की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। फ्रेंड, यहाँ पर मैंने वाइट सॉस बनाने में two tablespoon butter, two tablespoon मैदा और दो कप दूध लिया था। आपको अपने पास्ता में ज़्यादा ग्रेवी रखने के लिए two and the half tablespoon butter, two and the half tablespoon मैदा और टू एंड the half cup दूध लेना है। इस तरीके से आप हमारी बताई हुई क्वांटिटी से ज़्यादा ग्रेवी वाला पास्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, हमारा वाइट सॉस पास्ता बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसकी प्लेटिंग करूंगी। फ्रेंड, आप हमारे पास्ता की रेसिपी को 200 ml या फिर 250 ml cup set में से कोई से भी एक कप सेट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। हमने अपने वाइट सॉस पास्ता में यूज होने वाले सभी इंग्रेडिएंट को यहाँ पर मेंशन कर दिया है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर आसानी से हमारी रेसिपी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, अगर आपको हमारे पास्ता के कोर्स में वाइट सॉस पास्ता की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने अनुभव हमारी इस रेसिपी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड, आप अपने वाइट सॉस पास्ता की गार्निशिंग कोरिएंडर लीफ के साथ भी कर सकते हैं। ये देखिए friend, yummy and creamy white sauce pasta की हमने एक प्लेटिंग कर दी है। हमारी बताई गई रेसिपी से वाइट सॉस पास्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। फ्रेंड, अगर आपको हमारे वाइट सॉस पास्ता की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। फ्रेंड, वाइट सॉस पास्ता की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कोर्स की recipe number two new flavour से बनी पास्ता की रेसिपी हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.